हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का लर्न एंड फन में। मेरा नाम है Ujjvala और मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ सोशल स्टडीज। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास टेंथ टर्म टू का एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर, जो चैप्टर सबको परेशान करके रखता है, जिसका नाम है Nationalism in India, यानी कि भारत में राष्ट्रवाद। तो चलिए बच्चों, अपने इस चैप्टर की जर्नी को शुरू करते हैं। ये चैप्टर बिल्कुल एक कहानी की तरह है जहाँ पे एक हीरो है और हमारे विलन भी हैं। कौन है वो हीरो, कौन है वो विलन, जानेंगे हम लोग थोड़ी ही देर में। फटाफट से शुरू करते हैं इस लेक्चर को। And today is our first lecture. उसी के साथ साथ आप सभी को मैं एक और चीज़ बताना चाहती हूँ कि Nationalism in India तो हम पढ़ रहे हैं। मेरा पूरा नाम है Ujjvala Punj. I will be teaching you all the lectures, ठीक है। हमारे एसएसटी के अंदर हिस्ट्री, ज्योग्राफी और हमारा इकोनॉमिक्स, सिविक्स, सारी की सारी चीज़ें हम लोग कवर करने वाले हैं। हिस्ट्री से शुरू कर रहे हैं और नेशनलिज्म की बात कर रहे हैं। अब जब हम नेशनलिज्म की बात करते हैं तो सबसे पहली चीज़ जो बच्चों मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ वो ये है कि नेशनलिज्म है क्या। नेशनलिज्म बोले जा रहे हो मैम, पांच छह बार बोल दिया, अब इसका मीनिंग भी बता दो। सिंपल सी बात है, नेशनलिज्म इज अ फीलिंग। ये एक जज्बात है, राष्ट्रवाद का जज्बात जो कि लोगों के बीच में डेवलप होता है। कैसे डेवलप होता है? तीन चीजों की वजह से डेवलप होता है। Which are the three things? The first thing being struggle, the second thing being history, and the third thing being a common identity. ठीक है बच्चों, तो जब हम लोगों ने, हमारे, हम लोगों ने तो नहीं, हमारे पूर्वजों ने करा था संघर्ष हम लोगों को आज़ादी दिलवाने के लिए, हम सब लोगों की एक कॉमन हिस्ट्री रह गई है, एक इतिहास है जो सभी का जुड़ा हुआ है, राइट। और उसी के साथ साथ बच्चों हम लोग एक कॉमन आइडेंटिटी को शेयर करते हैं। क्या है वो कॉमन आइडेंटिटी? वो कॉमन आइडेंटिटी है कि हम सब के सब इंडियंस हैं, हम सब के सब भारतीय हैं, राइट। तो एक वो जो पेट्रियाटिक फीलिंग है हमारे देश के लिए, जैसे ही देश का झंडा हम लोग देखते हैं अंदर से पेट्रियाटिज्म उमड़ कर आता है। क्यों आता है? क्योंकि हम सब अपने आप को भारत का नागरिक समझते हैं, भारत का नागरिक मानते हैं। बच्चों, बहुत लंबे समय तक हमारे देश के ऊपर शासन कर रहे थे अंग्रेज, Britishers, English East India Company जो कि ब्रिटेन से आई थी, they were ruling over us. And हमको ये चीज रियलाइज होती है कि भाई हमारे ही घर में घुसकर हमारे ऊपर ही शासन करोगे क्या? हमको ही ऐसी चीजें बताएंगे कि भाई ये ये डिसीजन बना लेंगे और वो हमको ही मंजूर नहीं होंगे। तो ऐसी चीजें हमारे देश में चल रही थी। They used to make decisions which were actually not acceptable by us. Obviously बात है बच्चों, आपके घर में कोई पड़ोसी आके थोड़ी बताएगा कि आपको क्या करना चाहिए। वही सेम चीज ब्रिटिशर्स कर रहे थे। ब्रिटिशर्स अपने आप को हाईली सिविलाइज्ड माना करते थे, हाईली एजुकेटेड माना करते थे। वो कहते थे कि हम लोग बहुत पढ़े लिखे हैं, हम लोग बहुत सभ्य हैं, इस वजह से हम इंडियन लोगों के ऊपर राज कर रहे हैं, बिकॉज इंडियन लोग गरीब, अनपढ़, गवार, उसी के साथ साथ असभ्य होते हैं। They cannot govern themselves and that is the reason we are here to govern them. सुन के ही मतलब खून सा खौल जाता है। और उस टाइम के दौरान भी हमारे इंडियंस का खून खौल गया था। और बच्चों हम लोग स्ट्रगल करते हैं, एक नेशनल मूवमेंट को जन्म देते हैं जहां पर हम आज़ादी की लड़ाई लड़ते हैं। और उस आज़ादी की लड़ाई के बाद ऑब्वियस सी बात है कि we became successful and we attained independence in the month of August, 15 August 1947। वो शुभ दिन था जब हम भारतवासियों को मिला था हमारा फर्स्ट इंडिपेंडेंस डे, यानी कि हमको आज़ादी मिली थी। ठीक है, तो I hope this idea is clear. Now हम लोग जब ये चैप्टर पढ़ेंगे तो हम थोड़ी हिस्ट्री को ट्रेस करने वाले हैं। क्या है वो हिस्ट्री? देखिए, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से हम लोग अपनी कहानी को शुरू करेंगे। तो दैट मीन्स बच्चों, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर सबको, सभी को पता है कि 1914 से लेके 1918 तक हुई थी। किसके बीच में हुई थी? हमारी एलाइड पावर्स और हमारी सेंट्रल पावर्स के बीच में। अब बच्चों एलाइड पावर्स जीत जाती हैं और ब्रिटिशर्स भी एलाइड पावर्स का हिस्सा होते हैं। They also won the war and central powers हार जाती हैं, जिसके अंदर जर्मनी था, हमारा ऑटोमैन टर्की था, ठीक है, उसी के साथ साथ हमारा ऑस्ट्रिया हंगरी था। So all of these people, this group was defeated, ये लोग हार जाते हैं और ये जो अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस वाला ग्रुप होता है, ये लोग विजय होते हैं। चलिए, बहुत बढ़िया, जीत गए, बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस उनको। लेकिन बच्चों इस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का इंपैक्ट भारत के ऊपर भी पड़ता है। अब आप सोचेंगे कि मैम कुछ भी मतलब, मतलब India was not even in the war, India इस विश्व युद्ध का हिस्सा भी नहीं था, लेकिन फिर भी भारत के ऊपर प्रभाव कैसे पड़ सकता है उस विश्व युद्ध का? तो चलिए देखते हैं। In the years after 1919, we see that the national movement spreading to new areas, incorporating new social groups, developing new modes of struggle. तो हम देखते हैं कि 1919 के बाद, यानी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के एंड के बाद बच्चों क्या होता है, हमारे जो नेशनलिस्ट मूवमेंट है, हमारी जो आज़ादी की, आज़ादी का आंदोलन है, जो आज़ादी की लड़ाई है, वो फैलने लग जाती है, नए नए इलाकों में फैलने लग जाती है। People became aware of it, लोगों को पता चलता है कि हाँ कुछ ऐसी भी चीज हो रही है, हम लोग ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ रहे हैं। तो चाहे वो शहर हो, चाहे वो बच्चों कितने भी बड़े बड़े छोटे छोटे इलाके थे, गांव वगैरह थे, हर जगह तक ये खबर पहुंच जाती है। एंड वी सी कि नए नए सोशल ग्रुप्स उसका हिस्सा बनते जाते हैं। तो समाज में जो अलग अलग गुट हैं, जो अलग अलग ग्रुप्स हैं, they start becoming a part of the nationalist movement. Alright, उसी के साथ साथ न्यू मोड्स ऑफ स्ट्रगल भी हम लोग डेवलप करते हैं बच्चों संघर्ष करने के लिए। ठीक है, ये वो वाला स्ट्रगल नहीं है जो अनन्या पांडे ने करा था कि मैंने बहुत स्ट्रगल करा है, वो वाला नहीं है। This is the struggle, this is the real struggle. ये असली संघर्ष है। बहुत लोगों ने अपनी जान गंवाई है, लड़े हैं बिना किसी डर के। तो a big salute to them, है ना, to our freedom fighters. But also बच्चों, ये संघर्ष बहुत मुश्किल था और आज हम जिस फ्रीडम को एंजॉय कर सकते हैं, ये सारी की सारी जो है ना freedom, we should contribute towards these people, towards our freedom fighters. अगर वो नहीं होते तो हम आज यहाँ नहीं होते, है ना। तो बिग सैल्यूट टू देम। उसी के साथ साथ देखिए, वॉर ने एक नई इकोनॉमिक और एक पॉलिटिकल सिचुएशन क्रिएट करी थी, यानी कि एक नई आर्थिक और एक राजनीतिक स्थिति को जन्म दिया था। कैसे जन्म दिया था? देखिए, defence expenditure was financed by war loans and increasing taxes. अब बच्चों डिफेंस एक्सपेंडिचर की बात हो रही है, किसकी डिफेंस एक्सपेंडिचर की? देखो, वर्ल्ड वॉर में जाना है कोई बच्चों का काम नहीं है। तो वर्ल्ड वॉर के अंदर लोग एक दूसरे को पत्थर और गिल्ली डंडे से तो खेलने नहीं वाले हैं, पत्थर वत्थर मार के जीतेंगे नहीं। तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है कि you have to buy, you have to buy weapons, आपको हथियार खरीदने होंगे। और बच्चों वो डिफेंस एक्सपेंडिचर काफी भारी पड़ा था हमारे ब्रिटिशर्स को। तो जब ब्रिटिशर्स को लड़ाई लड़नी थी, उन्होंने काफी पैसा खर्चा डिफेंस एक्सपेंडिचर पे, ठीक है, काफी एक्सपेंडिचर इनकर करा उन्होंने, और उस एक्सपेंडिचर के लिए उनको लोन लेना पड़ा था। अब भाई वॉर वॉर लड़ ली है, जीत गए हैं, लेकिन कर्जा तो सर पे चढ़ गया है ना, कर्जा चुकाने का टाइम आया है अब। अब बच्चों कर्जा चुकाने के लिए ब्रिटिशर्स को आई एक तरकीब कि अब हम क्या करेंगे, अपने इस कर्जे को फाइनेंस करने वाले हैं थ्रू आवर कॉलोनीज। हम इंडिया, इंडिया उनकी एक कॉलोनी थी, अब वो पैसे भी हम लोगों से लेने लगे। उन्होंने क्या करा, हमारे ऊपर जो टैक्सेस लगाया करते थे उन टैक्सेस को बढ़ा दिया और साथ ही में वॉर लोन्स से वो वॉर लोन्स को इन टैक्सेस से फाइनेंस कर रहे थे। तो लोगों की इनकम पे टैक्स लगा दिया, कस्टम ड्यूटीज लगा दी, ठीक है, सामान पे, व्यापार पे भी टैक्स लगाने लग गए और लोगों की इनकम पे भी टैक्स लगाने लग गए। उसी के साथ साथ बच्चों प्राइसेस इंक्रीज, ऑब्वियस सी बात है, जब आप सामानों पर टैक्स लगाने लग जाओगे, टैक्स लेने लग जाओगे कमोडिटीज पे, तो बच्चों उसका जो दाम है वो तो बढ़ ही जाएगा। तो एक गरीब इंसान के लिए काफी दिक्कतें यहाँ पे खड़ी हो गई थी कि गरीब इंसान कैसे सामान को खरीद पाएगा, सामान महंगा हो गया है ना। उसी के साथ साथ we also see forced recruitment in rural areas. अब ये फोर्स्ड रिक्रूटमेंट का क्या मतलब है? ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर ब्रिटिशर्स क्या करते थे, अपनी आर्मी के लिए बंदे इकट्ठे करते थे और जबरदस्ती हमारे इंडियंस को वो अपनी आर्मी में शामिल किया करते थे, फोर्स फोर्स कर कर, ठीक है, जबरदस्ती। अब बच्चों जाहिर सी बात है, आप लोगों को कोई बोले कि भाई इंडिया की वॉर हो रही है, इंडिया के लिए लड़ना है, इंडिया का सैनिक बनो, तो आप बन भी जाओगे। लेकिन भाई ब्रिटिशर्स का सैनिक हम क्यों बनेंगे?
हमारा तो वो देश भी नहीं है, हमको तो उनके देश के लिए कोई नेशनलिस्ट फीलिंग भी नहीं आती है। Why would we fight in their war, why would we fight for them, that is the real question. तो यहाँ पर जबरन लोगों को पकड़ पकड़ के रिक्रूट किया जा रहा था, आर्मी में डाला जा रहा था। कितनी गलत बात है। उसी के साथ साथ 1918, 19 और 1920, 21 में crops failed in many parts of India. तो इस टाइम पीरियड के दौरान क्रॉप फेलियर भी देखने को मिलता है। बच्चों अब आ, हमारे जो अनाज हैं वो खराब हो जाएंगे, तो जाहिर सी बात है कि काफ़ी कम अनाज मार्केट में पहुंचेगा। जब सप्लाई कम होगी तो क्या होगा, दाम जो है कमोडिटीज़ के बढ़ जाएंगे, फूड प्राइसेस इंक्रीज्ड, फार्मर्स को भी दिक्कत हो जाएगी, इसी के साथ साथ हमारे कंज्यूमर्स को भी दिक्कत हो जाएगी। तो एक के बाद एक चीज़ें दिक्कत वाली आ रही थी, पनप रही थी। Accompanied by an influenza epidemic. Very good, very great. साथ ही में सोने पे सुहागा इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक। बच्चों epidemic is actually a disease जो कि एक पर्टिकुलर एरिया में फैलता है। जैसे अभी फिलहाल कोरोना पैंडेमिक चल रहा है। पैंडेमिक मतलब जो पूरे दुनिया भर में फैल गया है, एपिडेमिक मतलब जो एक एरिया तक संकुचित है। अब इन्फ्लुएंजा कौन सी बीमारी का नाम है, ये कौन सी बीमारी है अब? तो it is a respiratory disease, ये आपकी नोज, थ्रोट और आपके लंग्स को अफेक्ट करती है दिक्कत। तो ये उस टाइम पर एक एपिडेमिक की तरह आ गई थी, तो लोगों को बीमारी भी हो रही है, प्राइसेस बढ़ गए हैं, आर्मी में भर्ती किया जा रहा है, उसी के साथ साथ हम देखते हैं यहाँ पे टैक्सेस ले रहे हैं लोगों से, तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें हो रही थी, जिसकी वजह से हम बोल रहे हैं कि first world war had created a new economic और अ पॉलिटिकल सिचुएशन। इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, तो इसको लर्न कर लीजिएगा। Alright, now let us move ahead. तो ये स्थिति हम लोगों को समझ में आई है। अब आते हैं हमारे हीरो। कौन है ये हीरो? ये हैं बापू। बापू को सब जानते हैं, Bapu A K A also known as Mohandas Karamchand Gandhi. ठीक है बच्चों, मोहनदास करमचंद गांधी लौटते हैं 1915 में साउथ अफ्रीका से वापस अपने घर की ओर, यानी कि इंडिया में। तो इंडिया में गांधी जी का प्रवेश होता है एंड गांधी जी बच्चों साउथ अफ्रीका से आ रहे थे, लॉयर थे वो, ठीक है, तो लॉ प्रैक्टिस करके आ रहे थे एंड वहां पर वो रेसिस्ट रेजीम के खिलाफ लड़ाई लड़के आ रहे थे, सत्याग्रह को लड़कर आ रहे थे। ठीक है, अभी रेसिस्ट रेजीम क्या थी? तो बच्चों साउथ अफ्रीका के अंदर देयर वाज अ डिस्क्रिमिनेशन, एक भेदभाव चला करता था। जो वाइट्स थे, जो वाइट रेस के लोग होते थे, जो गोरे लोग होते थे, वो भेदभाव करते थे कालों के अगेंस्ट, यानी कि जो हमारे ब्लैक रेस के लोग थे। ठीक है, तो इस रेसिस्ट रिजीम को फाइट करके गांधी जी आ रहे थे through his method of Satyagraha. And now when he came to India, तो वो बोलते हैं कि भाई जब हम दूसरे देश के अंदर किसी लड़ाई को लड़ सकते हैं, जब वहां पे लोगों को सुधार के आ सकते हैं, तो फिर यहाँ पर तो बनता है, ये तो अपना देश है। ठीक है, तो अब आइडिया ऑफ सत्याग्रह मैं आप लोगों को समझाऊंगी, लेकिन उससे पहले इसी शब्द पे हम लोग गौर फरमाएंगे। ये शब्द जो है दो शब्दों से बना है, सत्य और आग्रह। ठीक है बच्चों, सत्य का मतलब होता है ट्रूथ, है ना, सत्य का मतलब होता है ट्रूथ और आग्रह का मतलब होता है टू होल्ड फर्म, मतलब कि सच्चाई की तो जीत होनी चाहिए। तो गांधी जी यहाँ पे बोलते हैं, सत्याग्रह की बात करते हैं और वो बोलते हैं कि अगर आपका कॉज सच्चा है, अगर आप किसी भी चीज के लिए लड़ रहे हो और अगर आपका कॉज सच्चा है, कारण सच्चा है, तो फिर लड़ाई तो आप पक्का जीतोगे ही जीतोगे अपने ऑपरेसर के खिलाफ। तो अगर कोई भी इंसान गलत काम कर रहा है तो हमको उसको मारना नहीं है, पीटना नहीं है, बल्कि उसे प्यार से समझाना है, उसको सच बताना है, उसको ये रियलाइज करवाना है, उसकी अंतर आत्मा को प्रेरित करना है कि भाई जो तुम कर रहे हो ना वो गलत है। और उसको ये अगर आप दिखा दोगे, अगर आप इस चीज में सक्सेसफुल हो जाते हो, then the oppressor would stop doing the wrong things and आप जीत जाओगे। तो ये गांधी जी का आइडिया था, The Idea of Satyagraha. All right, तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि महात्मा गांधी भारत वापसी करते हैं इन जनवरी 1915, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया। और आने के बाद बच्चों वो अपने आइडिया ऑफ सत्याग्रह को एम्फोसाइज करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर वो बोलते हैं सच की शक्ति के बारे में and the need to search for truth. तो वो कहते हैं कि सच जो है ना उसमें ही ताकत है, सबसे ज्यादा पावर सच में ही है, ये उनका आइडिया था, ठीक है। वो बोलते हैं कि अगर आपका कारण सच्चा है, वही बताया ना कि अगर आपका कॉज ट्रू है, तो अगर आप इनजस्टिस यानी कि असमानता के खिलाफ अगर लड़ रहे हो, अन्याय के खिलाफ अगर झगड़ रहे हो, तो बच्चों आप पक्का जो है जीतोगे एंड आपको मार धार करने की, हिंसा करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है अपने ऑपरेसर के खिलाफ। अगर आप लोगों ने एक मूवी देखी होगी लगे रहो मुन्ना भाई, उसके अंदर ना ये आइडिया बहुत ज़्यादा एम्फोसाइज किया गया है, बहुत फन वे में दिखाया गया है। तो उस मूवी के अंदर बच्चों ये बताया गया है कि गांधी जी का जो आइडिया था वो क्या था कि अगर कोई आपको मार रहा है, ठीक है, आप, आप सच्चे हो, बिल्कुल सच्चे हो, आप, आप गलत काम के खिलाफ लड़ रहे हो, स्ट्रगल कर रहे हो, और दूसरा इंसान अगर आपको एक गाल पे मारे तो क्या करो, दूसरा गाल आगे कर दो। तो क्या होगा, एक टाइम तक ही दूसरा इंसान आपको मारता रहेगा ना, and there would be a time कि the other person would stop. उसको रियलाइज होगा कि भाई दूसरा तो चू भी नहीं कर रहा है, बोल भी नहीं रहा है और हम उसको मारे जा रहे हैं। तो जब उसको ये चीज रियलाइज हो जाएगी तो the other person would definitely stop. तो ये गांधीगिरी बोल के उसमें दिखाया गया है। नॉन वायलेंस का आइडिया, हिंसक बिल्कुल भी नहीं होना है, सच में विश्वास रखना है। तो ये सारी की सारी हमारी गांधी जी की विचारधारा थी, उनकी आइडियोलॉजी थी। ऑलराइट, चलो तो यहाँ पर जब भी कोई सत्याग्रह के बारे में पूछे तो ये वाली चीज हम लोगों को लिख देनी है, ठीक है। चलो उसी के साथ जब हम लोग आगे आते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि गांधी जी और भी कुछ बोलते हैं। वो ये बोलते हैं कि people including the oppressors had to be persuaded to see the truth. तो जितने भी लोग यहाँ पर आपका शोषण कर रहे हैं, जो आपको ऑप्रेस कर रहे हैं, आपको दबाने की कोशिश कर रहे हैं, उनको एक तरीके से सच्चाई दिखाने की कोशिश करनी है, उनको परसुएड करना है कि आओ भाई सच को देखो, ठीक है, सच का सामना करो। Instead of being forced to accept the truth through, through the use of violence, and truth was bound to ultimately triumph.
तो ये बोलते हैं कि ट्रूथ, जो सच्चाई है ना, वो हमेशा ऊपर ही रहेगी, ऊपर ही आएगी और उसी से आप जीत पाओगे। बच्चों जाहिर सी बात है, देखिए क्या होता है कि सपोज एक बच्चा है, वो बिल्कुल पढ़ाई लिखाई करता नहीं है, वो खेलने जाता रहता है, वो मज़े करता रहता है, वो अपने माँ बाप को झूठ बोलकर बोलता है कि मैं पढ़ रहा हूँ, लेकिन वो पढ़ता नहीं है, वो लैपटॉप में अपना आ, मतलब मूवीज़ देखता रहता है या गेम्स खेलता रहता है, ठीक है, ऐसा होता है। अब क्या होता है कि जब पेरेंट्स को पता चलता है वो उसको मारते हैं, पीटते हैं, लेकिन वो बच्चा उससे भी नहीं समझेगा, मार पीट से कुछ नहीं होगा, ठीक है, वो बच्चा फिर वही का वही रहेगा, थोड़े दिन तक असर रहेगा और फिर बाद में वो वही सारी चीजें शुरू हो जाएगा और झूठ भी बोलेगा, काम भी करेगा। लेकिन गांधी जी का आइडिया बोलता है कि अगर उस इंसान को आप ये रियलाइज करा दो कि जो वो कर रहा है वो गलत है, बिना किसी वायलेंस के इस्तेमाल के, तो वो इंसान खुद ब खुद, मतलब उसको रियलाइज करवाओ कि whatever that person is doing वो गलत कर रहा है, वो अपने फ्यूचर के साथ, अपने भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहा है, और अगर वो ये चीजें करता रहा तो फ्यूचर में कुछ नहीं होगा। एंड अगर उस बच्चे को ये बात रियलाइज होती है, अगर उसे अपनी पढ़ाई की वैल्यू पता चलेगी, then that person would stop doing the things that that child was doing earlier, right? तो यहाँ पे वही सच की पावर में जो जीत है, इट इज फाइनली, यहाँ पे वही बोला जा रहा है ना कि इट विल अल्टीमेटली ट्रायम्फ, सबसे ऊपर, ट्रायम्फ का मतलब होता है सबसे ऊपर सच ही रहेगा, सच की जीत होती है, सच्चाई की, वही बातें कर रहे हैं। Mahatma Gandhi believe that this dharma of non violence could unite all the Indians. तो वो ये मानते हैं कि ये जो धर्म है आ, किसका, अहिंसक होने का, तो ये सारे के सारे भारतीयों को साथ में जोड़ेगा, यूनाइट करेगा। अब बच्चों गांधी जी सत्याग्रह की बात करते हैं और फिर वो सत्याग्रह को ऑर्गेनाइज करने निकलते हैं and the first three places where he organise satyagraha. अब यहाँ पर बच्चों को कंफ्यूजन होती है क्योंकि उनको लगता है कि हमारी बुक के अंदर डेट थोड़ी बहुत गड़बड़ सी दे रखी है, है ना। लेकिन बच्चों जो रियल डेट्स हैं वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले गांधी जी सत्याग्रह को ऑर्गेनाइज करते हैं चंपारण बिहार में। अब चंपारण बिहार के अंदर जब ये निकलते हैं अपने फर्स्ट सत्याग्रह एक्सपेरिमेंट को ऑर्गेनाइज करने के लिए, तो ऑब्वियस सी बात है कि कोई तो रीजन होगा, कोई तो कॉज होगा, ये सच्चे होंगे, बुराई के खिलाफ लड़ रहे होंगे, तो ये सारी क्या बैकग्राउंड था उस चीज को समझना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बच्चों 1917 के अंदर हम लोग देखते हैं कि चंपारण एक जगह है बिहार के अंदर, वहां पर बहुत से हमारे फार्मर्स हुआ करते थे, ठीक है। उन फार्मर्स को जबरदस्ती इंडिगो क्रॉप की कल्टीवेशन कराई जाती थी, जिसको हम नील बोलते हैं। इंडिगो क्रॉप की कल्टीवेशन कराई जाती थी। अब क्या होता था, जबरदस्ती उनको बोला जाता था कि तुम अगर अपने फील्ड पे कुछ भी उगा रहे हो ना तो उसको मत उगाओ, इंस्टेड ग्रो इंडिगो। और ये ब्रिटिश प्लांटर्स उनसे कराया करते थे। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, चलो इंडिगो को भी ग्रो कर लेते हैं। बट होता क्या था कि जब आप एक बारी अपने खेत पे इंडिगो को उगा लेते थे तो आपका जो आपकी जो जमीन होती थी वो बंजर हो जाती थी।
तो यहाँ दिक्कत आ जाती थी कि भाई एक ही बारी इंडिगो को उगाएंगे क्या, फिर उसके बाद हम छोड़ देंगे अपना काम धंधा, गरीब होके बैठ जाएंगे। तो यहाँ वही दिक्कत आ रही थी। तो गांधी जी को रियलाइज होता है कि ये तो बहुत ही गलत चीज चल रही है। चंपारण जाते हैं बिहार के अंदर और वहां पर जाके बच्चों अपनी फर्स्ट सत्याग्रह एक्सपेरिमेंट को लागू करते हैं। तो यहाँ पर इंडिगो प्लांटर्स के खिलाफ वो सत्याग्रह लड़ते हैं, ठीक है। फिर जो है 1918 के अंदर गुजरात में जाते हैं Gandhi ji, second experiment of Satyagraha, Kheda Gujarat में जाते हैं। अब यहाँ पे क्या हो रहा होता है, यहाँ पे बच्चों कुछ हमारे किसान होते हैं, ठीक है, उन किसानों से ब्रिटिशर्स टैक्सेस ले रहे होते हैं, रेवेन्यू ले रहे होते हैं। अब एक बात बताइए, जब किसान है, खेती कर रहा है बेचारा, उसका क्रॉप फेलियर हो गया, प्लेग वगैरह की दिक्कत आ गई, क्रॉप फेलियर हो गया, पूरा का पूरा क्रॉप खराब हो गया है, बिल्कुल कोई फसल ही नहीं आई, फिर क्या होगा, कैसे वो टैक्स दे पाएंगे, कैसे भर पाएंगे? जब वो कमा ही नहीं पाए तो ब्रिटिशर्स को रेवेन्यू कैसे दे पाएंगे? तो एक और दिक्कत आ रही थी और ब्रिटिशर्स मान नहीं रहे थे, वो कह रहे हैं मेरे को रेवेन्यू चाहिए, अपने को तो पैसा चाहिए। तो गांधी जी यहाँ पे जाते हैं एंड uh, इनके खिलाफ, ब्रिटिशर्स के खिलाफ यहाँ पर भी सत्याग्रह ऑर्गेनाइज करते हैं। फिर तीसरी चीज आती है 1918 में अहमदाबाद के अंदर। अब बच्चों अहमदाबाद का जो सत्याग्रह है ना, ये थोड़ा सा यूनिक है क्योंकि ये सत्याग्रह ब्रिटिशर्स के, के खिलाफ नहीं बल्कि इंडियन लोगों के खिलाफ लड़ा गया था। कौन से इंडियन लोग थे? तो ये इंडियन लोग थे हमारे कॉटन मिल फैक्ट्री ओनर्स जो हुआ करते थे। सिंपल सी बात है कि कॉटन की फैक्ट्री के जो ओनर्स हुआ करते थे उनके खिलाफ ये सत्याग्रह लड़ा गया था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे परेशान थे उनके वर्कर्स। अब वर्कर्स बोलते हैं कि हमको पैसा चाहिए, हमसे बहुत लंबे लंबे टाइम काम कराया जाता है और हमको पैसा नहीं दिया जाता उस काम का। तो बच्चों यहाँ पर सच के लिए लड़ाई लड़ी जा रही है, चाहे वो किसी भी ऑपरेसर के खिलाफ हो सकती है। जरूरी नहीं है कि ब्रिटिशर्स ही सारे ऑपरेसर्स हैं, हो सकता है कोई भी आपका ऑपरेसर हो जो आपको दबा रहा है, जो आपको नुकसान पहुंचा रहा है। So whomever be the oppressor, सच की लड़ाई तो लड़ी जाएगी। और यहाँ पे तभी गांधी जी पहुंचते हैं और इन फैक्ट्री ओनर्स के खिलाफ जो है सत्याग्रह को ऑर्गेनाइज करते हैं। तो ये फर्स्ट थ्री सत्याग्रह थे जो गांधी जी ने ऑर्गेनाइज करे इंडिया के अंदर। अब हम लोग आगे चल लेते हैं और यहाँ पर फटाफट से कुछ क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर लेते हैं। तो जल्दी जल्दी से आप लोग मुझे बता सकते हैं कि कौन से जगह पर गांधी जी ने सत्याग्रह सबसे पहली बार भारत में ऑर्गेनाइज करा था, इनमें से कौन सी जगह पर? ऑप्शन ए है डांडी, ऑप्शन बी है अहमदाबाद, ऑप्शन सी है खेड़ा या फिर ऑप्शन डी चंपारण। फटाफट से बता दीजिए। चलिए ऑल राइट, इसको डिस्कस करेंगे लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद। Gandhi ji India South Africa से कब लौट कर आए थे, कौन से साल में? 1920, 1915, 1921 या फिर 1916? ए बी सी डी, फटाफट से बच्चा लोग सिलेक्ट कर लीजिए, ए बी सी या डी। ईयर बताया था राइट, फटाफट बताओ।
चलो बता दिया है ना सभी ने, जल्दी से इसको डिस्कस भी कर लेते हैं। ऑल राइट, सबसे पहले गांधी जी ने ऑर्गेनाइज करा था सत्याग्रह चंपारण बिहार में। ऑप्शन डी करेक्ट है। कौन से साल में? It was in the year 1917, ठीक है, यही साल है, this is the correct year. Now next question, Gandhi ji Bharat लौटे थे साउथ अफ्रीका से कौन से साल में? तो बच्चों गांधी जी लौटे थे इन द ईयर 1915। ऑल राइट, चलिए ठीक है, तो यहां तक सारी कहानी क्लियर है। गांधी जी आ गए हैं, हीरो आ गए हैं, विलन्स के खिलाफ लड़ेंगे। अब कब लड़ेंगे? तो लड़ाई अभी शुरू होने वाली है। जल्दी से आगे आ जाते हैं और लड़ाई का पहला मकाम हमारी Rowlatt Act की बात कर लेते हैं। अब ये Rowlatt Act थी क्या? तो एग्जाम में ना डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि भाई explain the Rowlatt Act, what was the Rowlatt Act all about. क्या लिखेंगे हम इस चीज में? सिंपल सी चीज है बच्चों, Rowlatt Act ने शक्तियां दे दी थी हमारे ब्रिटिशर्स को कि वो अपनी मनमानी कर सकें। किस चीज में मनमानी कर सकें? अब एक नेशनलिस्ट सेंटिमेंट, राष्ट्रवाद की जो भावना है वो सारे के सारे इंडियंस में फैल रही है। इंडियंस बोल रहे हैं अब हम लड़ेंगे ब्रिटिशर्स, अब हम तुमको सबक सिखाने वाले हैं। तो सारे के सारे लोगों का वो जो एक उत्साह है कि हमको आज़ादी चाहिए वो दिख रही है। तो बच्चों यहाँ पर Britishers were also aware of it. Britishers को एक खतरा जो है ना पनपता हुआ दिख रहा था अपनी आंखों के सामने। तो यहाँ पे वही बात की गई है कि ब्रिटिशर्स ने Rowlatt Act को पास करवाया और इस एक्ट ने ब्रिटिशर्स को power they the to suppress the political activities. जितनी भी राजनीतिक गतिविधियां उस टाइम पर चल रही थी, उनके खिलाफ हो रही थी, तो उन सब चीजों को सप्रेस करने के लिए, दबाने के लिए इस एक्ट ने पावर्स दे दी। क्या पावर थी? यहां पे देखिए, allowed the detention of political prisoners without a trial for 2 years. बच्चों कोई भी पॉलिटिकल प्रिजनर, कोई भी ऐसा इंसान लगता है जो कि पॉलिटिकल एक्टिविटी कर रहा है, वो भी आपके रूल के अगेंस्ट कर रहा है, तो आप उसको गिरफ्तार कर सकते थे। गिरफ्तार करने में कोई दिक्कत नहीं है, करो भाई गिरफ्तार, है ना। हम लोगों ने जब कोई अपराधी नहीं करा है तो गिरफ्तार करोगे तो हम छूट जाएंगे। लेकिन दिक्कत थी without a trial for 2 years, बिना किसी ट्रायल के गिरफ्तार कर सकते थे। ट्रायल क्या होता है मैम? देखिए सिंपल सी चीज है कि बच्चों जब भी कोई इंसान अरेस्ट होता है ना तो उस इंसान के पास भी अधिकार होते हैं कुछ। उसको 24 घंटे के अंतर्गत एक मजिस्ट्रेट के आगे पेश करना होता है ताकि वो मजिस्ट्रेट बता सके कि जिस क्राइम के लिए उसको अरेस्ट किया गया है वो सही है या नहीं, और अगर वो सही नहीं होता तो उसको छोड़ दिया जाता है उसी टाइम। लेकिन यहाँ पे वो अधिकार ही छीन लिया गया अरेस्टेड पर्सन का। तो विदाउट एनी ट्रायल आप किसी भी पॉलिटिकल प्रिजनर को डिटेन कर सकते हो और उसको अपने पास रख सकते हो। बहुत बढ़िया हो गया यहाँ तो हमारे ब्रिटिशर्स के लिए, ठीक है। तो अगर उनको कोई भी दिखेगा ऐसी राजनीतिक गतिविधियां करता हुआ जो कि उनके खिलाफ हैं, तो वो इजीली क्या करेंगे, ऐसे रास्ते पे से नहीं उठा लेंगे लोगों को। अगर कोई सही में ऐसी कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी कर रहा होगा तो वो उसे पकड़ के अरेस्ट कर लेंगे और 2 साल तक नामो निशान नहीं उस इंसान का। चलो भाई रहो जेल में, जेल की रोटी खानी पड़ेगी, जेल का पानी पीना पड़ेगा, वही वाली चीज कर देंगे ये लोग, ठीक है। अब क्या हुआ बच्चों, जाहिर सी बात है जब ब्रिटिशर्स ऐसी कोई चीज करेंगे तो भाई हम इंडियंस बेवकूफ नहीं है, वी वुड ऑब्वियसली रिटेलिएट। तो हम लोगों ने हमला वमला करना शुरू करा, थोड़ा हड़ताल वगैरह ये सारी चीजें करनी शुरू करी। गांधी जी ने बोला कि अब हम रॉलेट सत्याग्रह करने वाले हैं, कि Rowlatt Act के अगेंस्ट सत्याग्रह करेंगे। काफी गुस्सा हो गए थे गांधी जी और रॉलेट सत्याग्रह करने के लिए तैयार हो गए थे। चलो भाई सत्याग्रह करेंगे, सब मिलके मिल बांट के करेंगे। लेकिन यहां पे क्या होता है बच्चों, ध्यान दीजिए। Alarmed by the popular upsurge and scared that lines of communication such as the railways and telegraph would be disrupted, British administration decided to clamp down on nationalists. Britishers को लग गया है डर। अभी तक उन्हें डर नहीं था, अभी तक वो बड़े जोश में एकदम टशन में बैठे हुए थे कि भाई हमारा मुकाबला कोई नहीं कर सकता। लेकिन बच्चों जब वो देखते हैं कि बहुत से लोग उत्तेजित हो गए हैं और उनके खिलाफ लड़ने के लिए आ रहे हैं, और उनको डर ये था कि भाई जैसे हम ट्रेड वेड करने के लिए हमको रेलवे का एक स्मूथ ऑपरेशन चाहिए कि रेलगाड़ियाँ चलती रहें, टेलीग्राफ सर्विसेज काम करती रहें, कम्युनिकेशन ट्रांसपोर्टेशन चलता रहे, ये सब। लेकिन उन्हें लगा था कि ये कम्युनिकेशन को ना ठप कर दिया जाएगा, लोग ट्रैक पे जाके बैठ जाएंगे, टेलीग्राफ सर्विसेज को बीच में रुकवा देंगे, तो उनको इस चीज़ का डर था। अब ब्रिटिशर्स को अभी तक डर है, लोगों ने ऐसा कुछ किया नहीं है, उनको डर है, तो उन्होंने क्या करना शुरू करा, उन्होंने हमारे नेशनलिस्ट्स को क्लैम्प डाउन मतलब दबाना शुरू कर दिया, रिप्रेस करना शुरू कर दिया, मारधाड़ अपनी शुरू कर दी। Local leaders picked up from Amritsar, Mahatma Gandhi barred from entering Delhi. तो यहाँ पर रोक दिया गया है, जो लोकल लीडर्स थे उनको अमृतसर घुसने से ही मना कर दिया गया और महात्मा गांधी को दिल्ली तक एंटर नहीं करने दिया जा रहा था। तो they were trying to repress the political activities in every way that they could find. अब ये अंकल कौन है आप सोच रहे हो ना, अब इनकी भी बात करते हैं, ठीक है। तो इन अंकल पे आते हैं, लेकिन यहाँ पे देखिए बच्चों, अमृतसर, अमृतसर जो कि कहाँ है, पंजाब में है, यहाँ पर लगा दिया। यहाँ पर बच्चों क्या लगा हुआ था, यहाँ पर लगा हुआ था हमारी मिलिट्री का रूल, ठीक है, डायरेक्ट मिलिट्री का रूल लगा हुआ था। तो मतलब लोगों को पता नहीं था इस बात के बारे में, people were not fully aware of it. अब क्या होता है कि on 10th April the police in Amritsar fired upon a peaceful procession provoking widespread attacks on banks, post offices and railway stations. तो यहाँ पर एक तरीके से हम बोल सकते हैं martial law, direct military control का इम्पोजिशन है अमृतसर में, ये बात सभी को पता होनी चाहिए। अब 10 अप्रैल को देखो स्टोरी बिल्डअप हो रही है। 10 अप्रैल को जो पुलिस होती है अमृतसर के अंदर, वो बच्चों एक पीसफुल प्रोसेशन, लोग बहुत शांति से प्रोसेशन कर रहे होते हैं, ब्रिटिशर्स के खिलाफ बोल रहे होते हैं, किसी को मार नहीं रहे हैं, शांति से बैठे हैं, खड़े हैं, जो भी है। अब यहाँ पे पुलिस एक पीसफुल प्रोसेशन पे हमला कर देती है, गोलियां वोलियां चला देती है, इससे लोग फिर से गुस्सा हो जाते हैं। तो अब लोग क्या कर रहे हैं, लोग बैंक्स, पोस्ट ऑफिसेज और रेलवे स्टेशन पे अटैक कर रहे हैं।
इसके पीछे आप लोगों को रीजन पता है कि सिर्फ बैंक्स, पोस्ट ऑफिसेज और रेलवे स्टेशन पे ही क्यों अटैक हो रहा है? Because all of these things are the property of the government. सरकार की प्रॉपर्टी है ये सारी चीजें। पड़ोसी से लड़ाई हुई है, पड़ोसी की, पड़ोसी को नहीं मार सकते तो पड़ोसी की जो आगे घर के आगे स्कूटर खड़ी है उसको तोड़ देंगे। वही सेम चीज यहाँ पे हो रही है, ब्रिटिशर्स से लड़ाई है, ब्रिटिशर्स को नहीं मार सकते इसलिए ब्रिटिशर्स की जो भी चीजें हैं, बैंक्स हैं, पोस्ट ऑफिस हैं, रेलवे स्टेशन हैं, तो उनको हम तोड़ देंगे, है ना, यहाँ पे हम हमला कर देंगे। तो वही सारी चीजें हो रही थी, यहाँ से इंडियंस लड़ रहे हैं, वहां से वो रिटेलिएट कर रहे हैं, ये सब चलता जा रहा है। और बच्चों इस कहानी का जो अंत है, कौन सी कहानी का, रॉलेट सत्याग्रह का अंत काफी ज्यादा दर्दनाक और काफी ज्यादा भयानक होने वाला है। तेरह अप्रैल की बात करते हैं, मार्शल लॉ को इम्पोज किया था और जनरल डायर, तो ये अंकल हैं जनरल डायर, और ये अब आएंगे हमला करने के लिए। और अब हम बात करने वाले हैं जलियांवाला बाग इंसिडेंट के बारे में। अमृतसर के अंदर बच्चों जलियांवाला बाग आज भी है, उस टाइम भी था। तो तेरह अप्रैल जो कि एक बहुत शुभ दिन होता है पंजाब के अंदर, बैसाखी का त्योहार होता है, एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है, उस फेयर को अटेंड करने के लिए लोग जलियांवाला बाग के अंदर मौजूद थे। ठीक है, तो मैं आपको बता रही हूँ कि एक पिक्चर कैसी थी। कुछ लोग वहां पे पीसफुली प्रोटेस्ट करने आए थे जलियांवाला बाग में, और कुछ लोग वहां पर एनुअल बैसाखी फेयर, जो बैसाखी का मेला लगा होता है हर साल लगता था, उसको अटेंड करने के लिए आए थे। काफी मासूम लोग, not aware about the martial law आए थे, इतनी जानकारी नहीं थी। बहुत बड़ा क्राउड यहाँ पे गैदर्ड था। बच्चों ब्रिटिशर्स की तो रात की नींद उड़ चुकी है, उनको डर लग रहा है, तो अब उन्होंने कैसे रिटेलिएट करा, वो घुस जाते हैं जलियांवाला बाग के अंदर। ठीक है, और यहाँ पे being from outside the city many villagers were unaware of the martial law that had been imposed. बहुत से लोग ऐसे थे जलियांवाला बाग में जिनको ये भी नहीं पता था कि मार्शल लॉ यहाँ पे लागू हो रखा है। शांति से आए हैं बहुत से फैमिलीज के साथ, सोचिए काफी अच्छे मोटिव्स आए थे कि आज तो त्योहार का दिन है, है ना। लेकिन होता क्या है यहाँ पे, जनरल डायर घुसते हैं इस एरिया में, he blocked the exit points and opened fire on the crowd, killing hundreds of people. Jallianwala Bagh में अगर आपको कभी जाने का मौका मिले तो बच्चों वहां पर आज भी दीवारों के ऊपर खून के निशान हैं, वहां पे आज भी गोलियों के निशान हैं, वहां पे आज भी वो कुआं है जहां पे बहुत से लोगों ने खुद खुदकुशी कर कर भी अपनी जान दे दी थी कि हमको ब्रिटिशर्स के हाथों नहीं मरना है, हम खुद ही कूद जाएंगे इस कुएं में। All of those things are present over there, लेकिन उस जगह के साथ कितनी भयानक यादें जुड़ी हैं। तो जनरल डायर उस एरिया में घुसते हैं और एक्चुअली एक ही वहां पे पॉइंट होता है एंट्री एग्जिट का, उसको ब्लॉक कर लेते हैं ताकि कोई भी बाहर ना जा सके। और उनके पास हथियार हैं, उनके पास बंदूकें हैं, वो लोगों पे बंदूकें दागनी शुरू कर देते हैं। बहुत से लोग अपनी जान गंवा बैठते हैं, बहुत से लोग कुएं में कूद कर अपनी जान दे देते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये बहुत दर्दनाक इनफेमस इंसिडेंट इसको हम बोल सकते हैं, ठीक है, for all the wrong reasons.
अब यहाँ पे क्या होता है, His object, as he declared later, was to produce a moral effect. जब जनरल डायर से पूछा जाता है कि जनरल डायर जी आपने यहाँ पर घुस के हमला क्यों करा, तो वो कहते हैं कि मेरा उद्देश्य था कि मैं एक मॉरल इफेक्ट लाना चाहता था among the minds of the satyagrahis, a feeling of terror and awe. Awe, ये वो वाला ऑ नहीं है बच्चों, ऑ का मतलब होता है डर, ठीक है। तो यहाँ पे वो बोल रहे हैं कि मैं उनको बताना चाहता हूँ कि सही गलत का अंतर बताओ, बात भी कौन कर रहा है, सही गलत का अंतर ये बताएंगे अब हमको। हाँ, कह रहे हैं कि मैं एक मॉरल इफेक्ट प्रोड्यूस करना चाहता था, सबको बताना चाहता था कि मॉरली आप जो चीज कर रहे हो दैट इज टोटली रॉन्ग, तो ये छोड़ दो सत्याग्रहीज, ठीक है। उनके दिमाग में बात डालना चाहता था, उनके दिमाग में एक डर क्रिएट करना चाहता था, टेरर एंड ऑ की फीलिंग क्रिएट करना चाहता था। बहुत बढ़िया। नाउ बच्चों, गांधी जी यहीं पर अपना रॉलेट सत्याग्रह है रोकते हैं, समाप्त करते हैं, बिकॉज उस रॉलेट सत्याग्रह की मतलब हम बोल सकते हैं जो एंडिंग है काफी खराब हो गई, हैप्पी एंडिंग तो बिल्कुल भी नहीं थी, बिल्कुल उसका उल्टा हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे गांधी जी को लगता है कि एक ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट को लॉन्च करने की जरूरत है, और एक्चुअली किसी भी मूवमेंट को लॉन्च करने से पहले लोगों को ट्रेन करने की जरूरत है, उनको सिखाने की जरूरत है कि आंदोलन करते कैसे हैं। अब समझ में आ रही है इन लोगों को बात, ठीक है। जब मर गए बहुत सारे लोग, फिर इनको लगता है कि अब ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट करने की जरूरत है। नाउ एक और चीज है, जब आपको ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट करनी है, यानी कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को एकत्रित कर कर किसी भी आंदोलन को जन्म देना है, तो भाई उसके लिए हिंदू और मुसलमान का साथ में आना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यहाँ पे ये भी बोलते हैं कि कोई भी ऐसी मूवमेंट तब तक ऑर्गेनाइज नहीं हो पाएगी जब तक हिंदूज और मुस्लिम्स साथ में नहीं आ जाते हैं। और यहाँ पे गांधी जी वही कोशिश करने की, वही कोशिश करते हैं, and therefore he took up the Khilafat issue. अब खिलाफत इशू के बारे में हल्का सा समझ लेते हैं बच्चों। खिलाफत इशू कौन सा इशू है ये? देखो, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के खत्म होने के बाद हमको पता है कि जो हमारा ऑटोमैन टर्की था, ऑटोमैन टर्की जो था ये किसमें था? ये लूजर्स मतलब लूजिंग टीम में था। अब ऑटोमैन टर्की के हेड थे, लीडर थे, जिनको खलीफा बोलते थे। ये जो खलीफा हैं ये हमारे इस्लाम धर्म के एक स्पिरिचुअल हेड भी माने जाते थे। तो सारे के सारे मुस्लिम लोग जो है इनको अपना स्पिरिचुअल हेड भी मानते थे। अब यहाँ पर रूमर्स फैलते हैं, अफवाहें उड़ती हैं कि इनकी हार के बाद अब जो अलाइड अलाइड पावर्स हैं जो कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को जीती हैं, अब वो एक बहुत ही हार्श पीस ट्रीटी इन पे लागू करने वाली हैं खलीफा के ऊपर, जो कि इनकी पावर्स को छीन लेगा। ठीक है, वो एक ऐसी संधि आएगी, एक ऐसी ट्रीटी लागू करेंगे जिससे कि खलीफा की पावर्स छिन जाएंगी, जिसकी वजह से बच्चों जितने भी इस्लाम धर्म को मानने वाले लोग होते हैं वो काफी चिंतित हो जाते हैं, काफी घबरा जाते हैं। दो भाई हैं मोहम्मद अली, शौकत अली, तो they were active participants in this movement and Gandhi ji उनको जाके अप्रोच करते हैं कि why not हम ऐसा क्यों नहीं करते हैं कि हम इस खिलाफत इशू को इनकॉर्पोरेट कर लें अपनी Non-Cooperation Movement के साथ। Non-Cooperation Movement यानी कि असहयोग आंदोलन के साथ जोड़ लेते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे जो मुसलमान लोग हैं उनका दुश्मन है ब्रिटिशर्स, जो हिंदू लोग हैं उनका दुश्मन है ब्रिटिशर्स। तो भाई जिन लोगों के दुश्मन एक ही हैं तो वो लोग तो दोस्त बन ही सकते हैं। यहाँ सिंपल सा वही लॉजिक लगाते हैं गांधी जी, और यहाँ पे खिलाफत इशू और नॉन कोऑपरेशन इशू को मिक्स करने की कोशिश करते हैं, मर्ज करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या होता है यहाँ पर। अब हम बात करने वाले हैं Non-Cooperation Movement के बारे में, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का। बच्चों Non-Cooperation Movement की बात जब हम करेंगे तो समझ लीजिए एक सिंपल सी चीज कि नॉन कोऑपरेशन का मतलब होता है असहयोग, मत करो कोऑपरेट। 1909 में गांधी जी अपनी इस किताब हिंद स्वराज में लिखते हैं कि अंग्रेजों का शासन भारतीयों के ऊपर इस वजह से चल रहा है because we Indians are cooperating with the Britishers. हम लोग उनका सहयोग करते हैं तभी वो हम पर शासन कर पा रहे हैं। अब आप बोलेंगे कि मैम हम तो कोई सहयोग नहीं करते उनका। देखो वो ट्रेड करना है, हमारे मर्चेंट्स ट्रेडर्स उनको ट्रेड करने दे रहे हैं, आराम से वो ट्रेड करके पैसा वैसा छाप रहे हैं। उसी के साथ हम देखते हैं कि उनके प्रोडक्ट्स ब्रिटिश से बनकर उनके मिल मेड गुड्स आते हैं, कपड़े वपड़े बन के आते हैं फैशनेबल से सस्ते दाम में, वो इंडिया पहुंचते हैं, हम उनको परचेज करते हैं, हम उनका यूज कर रहे हैं। उसी के साथ साथ उनके स्कूल हैं, उनके कॉलेजेस हैं, उनके कोर्ट्स हैं, वहाँ पे हमारे लोगों ने, वहाँ पे हमारे लोग जॉब करते हैं, वहाँ पे हमारे बच्चे पढ़ते हैं। तो in a way we all are cooperating with the Britishers and तभी ब्रिटिशर्स हम पर राज कर पा रहे हैं। तो गांधी जी का ऐसा मानना था कि अगर हम ये जो कोऑपरेशन ब्रिटिशर्स के साथ खत्म कर देते हैं, ठीक है, बंद कर देते हैं and we stop cooperating with them, अगर हम उनको बॉयकॉट करना शुरू करते हैं, उनको रिफ्यूज करना शुरू करते हैं, उनका बना हुआ कपड़ा नहीं खरीदते, उनके स्कूल्स कॉलेजेस कोर्ट्स जितनी भी जगह हैं जहाँ पे हम काम करते हैं वहाँ छोड़कर आ जाते हैं नौकरियां, बिल्कुल उनका सहयोग नहीं करते हैं, तो विद इन अ ईयर स्वराज आ जाएगा। एक साल के अंतर्गत हमारा राज जो है वापसी आ जाएगा and we'll be able to rule over our own country instead of the Britishers. ठीक है, तो ये आइडिया बिल्कुल क्लियर है असहयोग आंदोलन का। देखिए हिंद स्वराज 1909 में बात करता है, ये सारी जो भी मैंने आपको बताई कि विद इन अ ईयर स्वराज आ जाएगा। नाउ गांधी जी ये भी बोलते हैं कि the movement should unfold in stages. ये जो मूवमेंट है स्टेजेस में अनफोल्ड होनी चाहिए। तो आपको पहले तो आपके जो टाइटल्स मिल रखे हैं ब्रिटिशर्स से उनको छोड़ दो, स्कूल्स कॉलेज कोर्ट्स वगैरह छोड़ दो, ठीक है, उनके बने हुए कपड़े वगैरह खरीदने छोड़ दो। तो ये सारी की सारी चीजें गांधी जी बताते हैं, लोगों को एजुकेट करते हैं, सॉर्ट ऑफ उनको ट्रेन कर रहे हैं कि हमको इस मूवमेंट में आगे कैसे जाना है। बताना पड़ रहा है उनको कि लोग कुछ भी ना करें, भाई ये ना करें, ये सोचे कि भाई नॉन कॉपरेशन आओ चलो उनको थप्पड़ मार के आते हैं, आओ उन पे गोली चला कर आते हैं, नहीं, ठीक है। तो वो पूरा यहाँ पे क्लियर आइडिया देते हैं कि मूवमेंट को स्टेजेस में लेकर जाना है, पहले ये करना है, फिर ये करना है, फिर ये करना है। चलो बहुत अच्छे से एजुकेट कर दिया, लोगों के दिमाग में बात डाल दी। अब क्या होता है, गांधी जी ये भी बोलते हैं कि अगर सरकार, हम देखो पीसफुल तरीके से प्रोटेस्ट करेंगे, पीसफुल तरीके से हर चीज करेंगे, और अगर सरकार फिर भी हम पर फोर्स यूज करती है, अगर सरकार फिर भी हमको डराने धमकाने की कोशिश करती है, मार धाड़ करती है, तो एक full fledged civil disobedience campaign को हम लॉन्च कर देंगे। अब यहाँ पे बच्चे पूछेंगे अरे ma'am Non-Cooperation civil disobedience का डिफरेंस क्या है, ये कौन सी बला का नाम है? तो देखिए इस सब के बारे में ना अभी आपको नहीं सोचना है, मैं आपको डिटेल में सिविल डिसोबीडियंस पढ़ाऊंगी, तो अभी उसकी टेंशन मत लो, ठीक है। चलो, तो यहाँ पर गांधी जी ने बात एकदम क्लियर कर दी है। So throughout the summer of 1920 Mahatma Gandhi Shaukat Ali जो है टूर करते हैं एक्सटेंसिवली, पूरे इंडिया में घूमते घामते हैं, लोगों को घूम ऐसे नहीं रहे हैं कि उनको जगहें देखनी है, एक्सप्लोर करनी है, आओ वेकेशन पे चलते हैं, नहीं बच्चों, यहाँ पर वो टूर इस वजह से कर रहे हैं ताकि वो लोगों को जागरूक कर पाए, लोगों को अपने आइडिया के बारे में समझा पाए कि देखो ऐसे ऐसे Non-Cooperation Movement हम चालू करने वाले हैं, आपको इसमें भाग लेना है, हिस्सा लेना है, अंग्रेजों के खिलाफ लड़ना है, तो अपने आइडिया को फैला रहे हैं। सितंबर और दिसंबर के बीच में an intense tussle was within the Congress. अब बच्चों कांग्रेस में भी एक इंटेंस टसल थी कि क्या खिलाफत मूवमेंट को हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, Non-Cooperation Movement को चालू करना चाहिए, तो एक टसल थी, बट फाइनली जो है सब मान जाते हैं कि we will launch the Khilafat non cooperation movement in the Congress session that was held at Nagpur in December 1920। तो यहाँ पर एक कॉम्प्रोमाइज वर्कआउट करता है, Non-Cooperation प्रोग्राम को अडॉप्ट कर लिया जाता है। Very very important Nagpur session of Congress, ठीक है, नागपुर सेशन ऑफ कांग्रेस कब हुआ था? 1920 में। यहाँ पे कौन सी इंपॉर्टेंट चीज हुई थी? What is the importance of this session? तो इंपॉर्टेंस ये है कि यहाँ पर एक कॉम्प्रोमाइज वर्कआउट करा था कांग्रेस के बीच में, जहां पे उन्होंने एक्सेप्ट करा था, Non-Cooperation प्रोग्राम को अडॉप्ट किया गया था और सबने एक तरीके से हामी भर दी थी कि हाँ जी, we all are ready, we are taking part in the non cooperation movement, असहयोग आंदोलन। तो चलिए साथ में चलते हैं और देखते हैं कि इस असहयोग आंदोलन को शुरू कब किया जाता है और कहां पर क्या होता है। तो बच्चों जब हम असहयोग आंदोलन Non-Cooperation Movement की बात करेंगे तो वी विल एक्चुअली सी कि Non-Cooperation Movement टाउन्स में कैसी थी, Non-Cooperation Movement हमारे प्लांटेशंस में कैसी थी, Non-Cooperation Movement हमारी कंट्री साइड में uh, हमारे जो बोल सकते हैं ट्राइबल ग्रुप्स थे उनके बीच में कैसी थी, हर एक सोशल ग्रुप की बात करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले we'll be talking about the movement in the towns. शहरों में ये जो आंदोलन है कैसे फैलता है। सबसे पहली चीज याद रखिए कि शुरू कब हुई है Non-Cooperation Movement, तो it started in the year 1921, जनवरी 1921, ठीक है, Non-Cooperation Movement की शुरुआत।
चलो भाई स्टार्ट का बटन दबा देते हैं और यहाँ पर इसको देखते हैं कि क्या क्या होता है Non-Cooperation Movement में। ठीक है, अब शहरों के अंदर मूवमेंट फैल रही है तो क्या हर कोई इस मूवमेंट में भाग ले रहा है? देखिए सबसे पहले यहाँ का जो मिडिल क्लास है शहरों के अंदर बच्चों, वो पार्टिसिपेट करना शुरू करता है in this movement. Alright, तो मिडिल क्लास लोग सबसे पहले आते हैं कि भाई हम बहुत परेशान हैं, आ जाओ पहले हम ही इस मूवमेंट को में हिस्सा लेना शुरू करेंगे। कैसे लेते हैं हिस्सा? बहुत से बच्चे स्कूल को छोड़ आते हैं, कॉलेज को छोड़ आते हैं। वाओ, तो बच्चों ने तो सबसे पहले चीज करी कि भाई नॉन कोऑपरेशन, अच्छा स्कूल छोड़ने हैं, चलो भाई अब आराम से घर पे चिल करेंगे। ठीक है, तो वो स्कूल अपने छोड़ाते हैं, उनको कोई दिक्कत नहीं हो रही है, पढ़ाई लिखाई से पीछा छूटा। उसी के साथ हमारे हेड मास्टर्स और टीचर्स रेजिग्नेशन दे देते हैं, ये थोड़ी बड़ी बात है। बच्चों इनको तो पैसे मिल रहे थे, लेकिन वो पैसे छोड़ देते हैं, त्याग कर देते हैं, रिजाइन दे देते हैं और बोलते हैं कि we will not cooperate with you, we will not work in your schools, in your colleges. Alright, तीसरी चीज होती है कि लॉयर्स भी अपनी वकालत, हमारे जो बच्चों लॉयर्स हैं वो अपनी वकालत छोड़ देते हैं, वकील ने वकालत छोड़ दी क्योंकि कोर्ट्स भी ब्रिटिशर्स के थे, गवर्नमेंट को बिलोंग करते थे। तो सारे अब अपने घर पे बैठ गए मस्त कि हम तो अपना नॉन कोऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। बहुत बढ़िया। उसी के साथ काउंसिल इलेक्शंस वर बॉयकॉटेड, ये भी तय हुआ था कि जो इलेक्शंस होंगे, जो चुनाव होंगे, उसमें कोई भी हिस्सा नहीं लेगा। तो बच्चों यहाँ पे सब तो बॉयकॉट कर देते हैं। बॉयकॉट का मतलब समझते हो ना, refusal to participate in something, ठीक है, या रिफ्यूजिंग समथिंग। तो यहाँ पे बॉयकॉट कर देते हैं, लेकिन मद्रास में इलेक्शंस बॉयकॉट नहीं होते हैं। ये क्वेश्चन भी एक डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि why were the council elections boycotted everywhere except in Madras. तो यहाँ पे बच्चों आप लोग रीजन लिखेंगे वाई। तो यहाँ पर जो जस्टिस पार्टी थी, ठीक है, यहाँ पे रीजन में लिखना है Justice Party in Madras was a party जिसके अंदर सारे के सारे हमारे नॉन ब्राह्मण्स मौजूद थे। अब सभी को पता है कि भाई इंडिया शुरुआत से ऐसा तो नहीं रहा है जहां पर समानता रहती हो, ठीक है, तो इंडिया शुरू से तो ऐसा नहीं रहा है। तो यहाँ पर जो नॉन ब्राह्मण्स थे, they did not have power from the very beginning. तो बच्चों नॉन ब्राह्मण्स बोलते हैं कि शुरुआती दौर से ही पावर जो है, जो सत्ता है, हमेशा ब्राह्मण्स के पास रही है। एंड बिकॉज ये नॉन ब्राह्मण्स होते हैं तो इनके पास एक मौका था, एक चांस था कि हम इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अगर हम जीत जाते हैं तो हमको भी पॉलिटिकल पावर मिलेगी। And that is the reason they did not boycott the council election. ये काउंसिल इलेक्शन को बॉयकॉट नहीं करते हैं, उसमें हिस्सा लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे रीजन लिख देना कि जस्टिस पार्टी एक पार्टी जो जिसमें नॉन ब्राह्मण्स थे वो बॉयकॉट नहीं करते हैं because they wanted a political representation. ठीक है, राजनीतिक प्रतिनिधित्व चाहिए था उनको। बहुत ही बढ़िया एक और चीज जो होती है, फॉरेन गुड्स को बॉयकॉट कर दिया जाता है। Liquor shops were picketed and foreign cloth was burnt in huge bonfires. आग वाग जला के। देखो पहली तो चीज है, लोग बोल रहे हैं कि बाहर से जो कपड़ा आ रहा है, मिल मेड क्लॉथ जो आ रहा है ब्रिटेन से, वी वोंट यूज दैट, हम उसका इस्तेमाल तो करेंगे ही नहीं। प्लस एक और चीज करते हैं, आग वाग जलाकर कपड़ा फेंकते हैं, उसमें दिखाते हैं अंग्रेजों को, देखो हम तुम्हारे कपड़े को जला रहे हैं, इस्तेमाल तो करेंगे ही नहीं, जला और देंगे। साथ ही में लिकर शॉप्स, बच्चों जो शराब की दुकानें थी, वो पिकेटेड, मतलब उनके एंट्री एग्जिट गेट्स को ब्लॉक कर लिया गया था। Picketing is a form of protest, is a form of demonstration, जब आप किसी भी जगह के एंट्री और एग्जिट गेट्स को ब्लॉक कर लेते हो, किसी को घुसने नहीं देते, निकलने नहीं देते, ठीक है, तो वो कर लिया गया। उसी के साथ साथ बच्चों ऑब्वियस सी बात है कि जब लोग खरीद ही नहीं रहे हैं, when people are not buying it, तो जाहिर सी बात है कि डिमांड जो है फॉरेन क्लॉथ्स की वो गिर गई थी। जब डिमांड ही नहीं होगी तो भाई उस सामान के आके करोगे क्या, क्यों आएगा वो सामान? तो ऑब्वियस सी बात है कि डिमांड ही नहीं थी तो यहाँ पर सप्लाई भी उसकी कम हो जाएगी, सप्लाई को कम कर दिया गया, ठीक है। तो फॉरेन क्लॉथ जो हम बाहर से मंगा रहे थे वो भी कम हो गया बिटवीन 1921 एंड 1922। डिमांड गिरी, अब उसकी सप्लाई गिरी नहीं थी बट हमारे देश में हमने मंगाना ही कम कर दिया। फॉरेन क्लॉथ को इम्पोर्ट जो है बाहर से जो मंगाते थे वो आधा हो गया क्योंकि डिमांड गिर गई है। क्या करोगे भाई मंगवा के जब कोई इस्तेमाल ही नहीं करता है, ऊपर से इस्तेमाल तो कर ही नहीं रहे, आग में और जला रहे हैं। In many places, merchants and traders refused to trade in foreign goods or finance foreign trade. बहुत सी जगहों में बच्चों जो हमारे व्यापारी थे वो बोलते हैं कि अब हम किसी भी बाहर के गुड्स में ट्रेड नहीं करने वाले, बाहर के सामान का व्यापार नहीं करेंगे और ना ही पैसा लगाएंगे फॉरेन ट्रेड पे, नहीं करेंगे हम। तो सब अपने अपने तरीके से बॉयकॉट कर रहे हैं, बहुत बढ़िया तरीके से। So as the boycott movement spread and people began discarding imported clothes and wearing only Indian ones, production of Indian textile mills and handlooms went up. अब एक और चीज हो गई कि भाई बाहर के सामान की डिमांड तो कम हो गई है, लेकिन जब बाहर का सामान लोग नहीं खरीद रहे तो कैसे घर पे क्या पहन के घूम रहे, पत्तों की बनी हुई आउटफिट्स नहीं। तो बच्चों ऑब्वियस सी बात है कि people would start buying Indian made cloth, Indian made goods. तो इसी वजह से हमारे जो इंडियन टेक्सटाइल मिल्स थे, हमारी जो छोटी छोटी फैक्ट्रीज थी जो कपड़े बनाया करती थी, और उसी के साथ साथ हमारे जो हैंडलूम्स थे बच्चों, वो सारे के सारे उनकी प्रोडक्शन ऊपर चली गई। इनकी प्रोडक्शन ऊपर क्यों चली जाएगी? बिकॉज इनकी डिमांड ऊपर चली गई थी। प्रोडक्शन ऊपर गई because the demand was high. लोग खरीदना चाहते थे भारत का बना हुआ मेक इन इंडिया वाला सामान। चलिए बहुत बढ़िया हो गया, लेकिन दिक्कत थी बहुत ही बड़ी। आप लोगों को अभी तक सुन के लग रहा होगा ना कि वाह हमारे लोगों ने ये भी करा, कपड़े जला दिए, फॉरेन इंपोर्ट, वाह हमने तो मतलब क्या ही उनकी तो ऐसी तैसी कर दी, बैंड बजा दी। लेकिन बच्चों यहाँ पर एक बहुत बड़ी दिक्कत हो जाती है। This particular non cooperation movement slow down in the towns, धीरे हो जाती है, फीकी पड़ जाती है ये मूवमेंट। ऐसा क्यों होगा?
खुद सोचिए क्यों होगा ऐसा, तो देयर वर रीजंस। ठीक है, अब हम लोग इंडियन मेड क्लॉथ खरीदना चाहते हैं, खादी के बने हुए कपड़े खरीदना चाहते हैं, बट खादी का बना हुआ कपड़ा काफ़ी महंगा है और बाहर से जो मास प्रोड्यूस कपड़ा आता है वो तो काफ़ी ज़्यादा सस्ता होता है। दिक्कत आ गई, क्या ही हुआ अब। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखते हैं khadi cloth was much more expensive than mass produced mill cloth and poor people could not afford to buy it. हमारा जो गरीब लोग हैं, गरीब इंसान है, they were not able to afford it, वो उसको खरीद ही नहीं पाते थे, तो क्या पहनेंगे कैसे, बहुत महंगा कपड़ा। ठीक है, तो यहाँ पे टाइट फेस हुई पहले तो, फिर उसके बाद boycott of British institutions posed a problem. आप लोग स्कूल छोड़ के आ गए, कॉलेज छोड़कर आ गए, अपनी जॉब से रेजिग्नेशन देकर आ गए, कोर्ट्स छोड़कर आ गए, लेकिन आपको पता चला कि there is no alternative Indian institution, no alternative Indian institution. ठीक है, तो आपका कोई भी इंडियन इंस्टीट्यूशन नहीं है, ना तो इंडियन स्कूल्स है, ना तो इंडियन कॉलेजेस है जहाँ पे लोगों को जॉब मिल सके, जहाँ पे लोगों को एक तरीके से पढ़ने के लिए बच्चे जा सके। थोड़े दिन तक बच्चों को अच्छा लग रहा था कि पढ़ाई लिखाई हम छोड़ आए हैं, लेकिन थोड़े दिनों के बाद उन्होंने सोचना शुरू करा कि अगर हम पढ़ेंगे नहीं तो होगा क्या हमारा, फिर कितने दिनों तक मस्ती करेंगे, खेलेंगे कूदेंगे नहीं। तो यहाँ पे बच्चों वही चीज़ होती है कि कोई भी ऑल्टरनेटिव इंडियन इंस्टीट्यूशंस नहीं थे, जिसकी वजह से क्या हुआ, जितने लोग जोश में जॉब से इस्तीफा देकर आए थे उनको वापसी उसी जॉब पे लौटना पड़ा। सारे के सारे लोग फिर उसी स्कूल गए, उसी कॉलेज गए कि भाई हमको हमारी जॉब लौटा दो जो हम बड़े जोश में छोड़कर आ गए थे। ठीक है, ये सारी दिक्कतें हुई and that is the reason non cooperation movement was not successful in the towns. चलिए क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं। Non-Cooperation Movement कौन सी डेट पर शुरू हुई थी? जनवरी 1921, नवंबर 1921, दिसंबर 1921 या फिर मई 1921? जल्दी से बताइए बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है जलियांवाला बाग इंसिडेंट कौन सी तारीख को हुआ था? 13 अप्रैल, 15 अगस्त, 27 अक्टूबर या फिर 10 मार्च। जल्दी से इनमें से सिलेक्ट कर लीजिए फटाफट से। ऑल राइट, चलो बहुत बढ़िया। तो बच्चों Non-Cooperation Movement शुरू हुई थी हमारी जनवरी 1921 में और नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर था जलियांवाला बाग इंसिडेंट हुआ था 13 अप्रैल, बैसाखी वाले दिन। ठीक है, चलो इसी के साथ एक और क्वेश्चन है, Non-Cooperation Movement के दौरान कौन सी चीजों को बॉयकॉट किया गया था? फॉरेन गुड्स, फूड, वाटर या फिर नन ऑफ दीज? ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। बॉयकॉट किस चीज का करा गया था कि हम तो भाई इसका इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे। लोगों ने अन्न त्याग दिया था, पानी त्याग दिया था, नहीं, तो फॉरेन गुड्स का त्याग किया था, राइट। चलो, जला दिया था और ही, जिसकी वजह से जो सप्लाई थी वो भी कम हो गई थी, बाहर से इंपोर्ट्स जो आ रहे थे वो भी कम हो गए थे। बहुत बढ़िया, चलिए। लेकिन बच्चों अल्टीमेटली हमारी Non-Cooperation Movement उतनी ज्यादा सक्सेसफुल हो नहीं पाती है। तो आज की क्लास में हम लोगों ने कौन कौन सी चीजें पढ़ी हैं, ठीक है। आज बच्चों हम लोगों ने देखा सत्याग्रह का आइडिया क्या होता है, जो कि ये बोलता है कि अगर आपका कॉज, अगर आपका कारण, जिस चीज के लिए आप संघर्ष कर रहे हो, लड़ रहे हो, अगर वो सच्चा है तो फिर आप लोग अपनी लड़ाई को जीत सकते हो अपने ऑपरेसर की अंतरात्मा को परसुएड करके। सत्याग्रह गांधी जी ऑर्गेनाइज करते हैं चंपारण बिहार में, उसके बाद खेड़ा गुजरात में, और उसके बाद इलाहाबाद, अहमदाबाद में, इलाहाबाद बोल रही हूँ सॉरी, अहमदाबाद गुजरात में, ठीक है। इस सत्याग्रह को ऑर्गेनाइज करने के बाद आता है हमारा Rowlatt Act, जो कि ये बोलता है कि पॉलिटिकल एक्टिविटीज को रिप्रेस करेगी ब्रिटिश सरकार। कैसे रिप्रेस करेगी? हमारे सारे के सारे पॉलिटिकल प्रिजनर्स को अरेस्ट कर सकती थी without a trial for two years, ठीक है, कि उनको आजादी मिल रही थी। अब यहाँ पे गांधी जी काफी गुस्सा हो जाते हैं, रॉलेट सत्याग्रह लेकर आते हैं, लेकिन अल्टीमेटली हो जाता है जलियांवाला बाग इंसिडेंट, जिसकी वजह से काम खराब हो जाता है, बहुत से लोगों की जानें जाती हैं तेरह अप्रैल अमृतसर के अंदर, ठीक है बच्चों। इसके बाद हम लोगों ने देखा कि गांधी जी को ये रियलाइज होता है कि एक ब्रॉड बेस्ड मूवमेंट लोगों को ट्रेन करने के बाद लॉन्च करने की जरूरत है, जो कि Non-Cooperation Movement होने वाली थी। और यहाँ पर ऐसी कोई भी मूवमेंट तभी लॉन्च हो पाएगी जब हिंदूज और मुस्लिम्स को साथ में लेकर आया जा सके। और इसी वजह से गांधी जी क्या करते हैं, खिलाफत मूवमेंट को हिस्सा बना लेते हैं Non-Cooperation का। इस डिमांड को एक्सेप्ट कर लिया जाता है। जनवरी 1921 में Non-Cooperation Movement शुरू होती है। Non-Cooperation का आइडिया गांधी जी ने लिखा होता है अपनी हिंद स्वराज किताब में 1909 में जो आती है, और वहां पे गांधी जी ने ये लिखा होता है कि ब्रिटिश रूल इस वजह से एग्जिस्ट करता है because we cooperate with it. जिस दिन हम लोग कोऑपरेट करना बंद कर देंगे उसके एक साल तक, मतलब एक साल के बाद ही हमारा स्वराज आ जाएगा। Non-Cooperation Movement शुरू होती है, पूरा स्टेजेस में अनफोल्ड करने की बात की जाती है। सबसे पहले शहरों के अंदर मिडिल क्लास लोग पार्टिसिपेट करते हैं, स्कूल कॉलेज छोड़कर आ जाते हैं, लॉयर्स कोर्ट्स छोड़कर आ जाते हैं, हेड मास्टर्स टीचर्स रेजिग्नेशन दे देती हैं। साथ ही में बच्चों हम देखते हैं कि लिकर शॉप्स को पिकेट किया जाता है, फॉरेन गुड्स को बॉयकॉट किया जाता है, उनको बॉन फायर्स में जलाया जाता है, इंपोर्ट जो है फॉरेन गुड्स का वो कम हो जाता है। मर्चेंट्स और ट्रेडर्स बोल देते हैं कि हम ना तो फॉरेन गुड्स में ट्रेड करेंगे ना ही हम लोग उसमें पैसा लगाएंगे। ये सारी की सारी चीजें होती हैं, लेकिन अल्टीमेटली हमारी ये मूवमेंट उतनी ज्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाती, स्लो डाउन हो जाती है, बिकॉज ना तो अल्टरनेटिव इंडियन इंस्टीट्यूशंस होते हैं, इस वजह से सारे लोग जो कि नौकरी छोड़कर आए होते हैं, स्कूल छोड़कर आए होते हैं, उनको वापसी जाना पड़ता है। और दूसरी चीज, हमारा जो खादी क्लॉथ है, जो कपड़ा होता है इंडिया वाला, वो काफी महंगा होता है, तो लोगों को अल्टीमेटली जिस कपड़े को जलाया था वापसी उसी को दोबारा यूज करना पड़ेगा। आई होप ये आइडिया एकदम क्लियर है, ठीक है। तो Non-Cooperation Movement को ही हम अपनी नेक्स्ट क्लास में भी कंटिन्यू करेंगे और देखेंगे कि दूसरी जगहों पर ये कैसे फैली थी। आज की क्लास में बस इतना ही। So I will see you in the next class. तब तक के लिए बच्चों take care. I hope you like today's lecture and bye bye.